जिक्रावर और हमें चाहिए एक है गर का मुख्यमंत्री होगा फिर मैं और ये मेरे प्रिवार जर्म है जो इस सारे भाई खड़े हैं नोजवान बड़े मुज़ूर्ग हैं हमारे हमारी सरदारी है मेरी माताय में वेने हैं और आप पत्रकार भी सब की ताकत एमेले और एमप आदमी चन्निगड जाएगा तो सलूट लगया करेंगे दफ्तर में अधिकारी कुर्सी से खड़े होके स्वागत किया करें अभी इस सरकार ने बहुत सारी वादें किये थी जूटी घोशनाएं में की थी और नहर बनाएंगे मेडिकल कालिज बनाएंगे कलियां पकी करेंगे सडके पकी करेंगे यहां बड़ी बड़ी टेंट लगे मुखे मंत्री जी भी आए क्या कोई बात हमारी पूरी हुई नेर बनी बाखडा का पाइस्ता गगर का पाणी आया तो फिर हमारा हुआ क्या हमें तो पचार दिया कांग्रेस दस साल लूटती रही तो और इसने बीजेपी ने भी हमारे लिए कुछ नहीं किया किसान को स्वामी नाथन की रिपोर्ट मिली किसान की आये दूड़ी हुई फोजी को वन रेक वन पेंशन मिली नोजवान को नोकरी मिली तो फिर क्या बला हुआ देश का अब कहते हैं कि पाकिस्तान पे हमला करकर क्या आई हैं मैं भी मानता हूं और आप भी मानते हों कि हमारी सेना दम खम रखती है कि हम 300 को नहीं हम पाकिस्तान को भी मिटा सकते हैं कि नहीं सेना के प्रमुख्य कहते हैं कि मेरा आताम ये बताना नहीं है और मुझे ये पता भी नहीं है कि कितने मरे यही बात कही थी और अमिर्शा कहता है कि 300 मरे मोधी कहते है 300 मरे योगी कहता है 400 मरे इनको कैसे पता कितने मरे इस बात से सहमत हो के नहीं सेना के काम पर राजनिती करनी गलत है सेना बीजेपी की नहीं सेना हम सब की है इसलिए ये ओच्छी राजनिती बीजेपी को छोड़नी चाहिए और चुनाव में बीजेपी को उसकी हैसियत बताने का काम इस बार गरीब किसान का मेरा वर्व करेगा इस तरह का तो आपने हाल देख 22,000 वोट आई जीन में और जबकि सबसे बड़ा दावेदार था राहुल गांदी का जमा खास दोस्त रंदीप सिंग सुर्जेवा जिसकी जमानत 200-300 वोट से बचीव तो इसका मतलब कांग्रेस पाइटी की उस टूजी ठीजी और जीजाजी की सरकार को दुबारा देश द 38,000 वोट लिए दिखवजे के नहीं है यह आपकी मेनत है दिखवजे की क्यासियत में जीरो के बरावर मेरे को खड़ा कर दिया हमारे सीनियर में मुझे आदेश दे दिया मगर आपने जो मेनत करें मैं देखता था यहां के लोग हमारे पाइटी के वहां जाकर जब मेनत करत है और दुशन्त के प्रती लोगों में जो भावना है आज के दिमें स्वर्गे चौधरी देविलाल जी की प्रती मूर्ती शराफत की मूर्ती सब को गले लगाने वाड़ा दुशन्त चोटाला लोग मानते हैं और उनका क्या हुआ जो हमारे को जमाना जब पाइटी कहते थे उनके तो तीनी अजार वोट आए उसमें भी रोडा मश्या भी ऐस्पी वाड़े कहतें यह मेरे चैंडिडेट कहता रहें यह मेरे हैं और वों कह रहे हैं यह हमारे उन हम भी बच्चा पायटी कहते हैं हम बच्चा पायटी बच्चे तो हैं मगर आपके बच्चे अच्छा काम कर रहे हैं अगर आपके बच्चे आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं तो क्या गलत है तो बच्चों को तो वैसे भी आश्रवाद देना चाहिए के नहीं अगर दुशन किसान की लड़ाई लड़ता एट्रेक्ट रखी है तो क्या ये बच्चा पायटी गलत कर रही है ये बच्चा पायटी नहीं ये क्रांती कारियों की पायटी है ये क्रांती कारियों की जो विवस्ता परिवर्तन करमाचा बाकी बातें बारिष्टू की तेज हो रही है बहुत स तो एक इस अंकल्प लेना है दिन रात मेनत करनी है आपको 15 साल हुए इस जिले के लोगों को और आपकारे करता हुए 20 साल अगर इंजार करना पड़ गया यानि 5 साल और में वेट करनी पड़ी तो एक पीडी बदल जाए और एक पीडी बदल गई तो जो आणी वाली जनरेशन है इस इलाके थी उसको हम क्या जवाब नहीं है कि हम तुम्हारी सोच का राज नहीं मना पाएं तुम्हारे इलाके क परमात्मा का अश्रवाद लेके यह जो जेजेपी स्वर्गे चौद्री देविला जी के पंच्रों के नई पाइटी बढ़ी है डाक्टर आजेश सिंग जी और अब दुशंत की अगवाई में सब्दार निशान सिंग जी की अगवाई में अमीर्चन चावला जी की अगव की सोशार और नियाना में भनाना है दुशंत को ये मौकर देना है दुशंत अगर आएगा तो फिर ट्राईगा और नंकाएगा गलेड़ उश्ट्ट अगर आएगा लडवाये नहीं स्कूल को अगर नचलों को भूप को नव्म लोक्रीयात ऊज्ट्ट् वग्लेगा तो बैक्वरण धल्नका समान अप्ट वर्कारी का समान है तो इसलिए आप तयार हो के नहीं तयार हो तो आज ये संकल्ब ले करके जाओ और ये बिगुल बजा दो और 2019 में इस हलके का मुख्य मंत्री बना दो बहुत बहुत धन्यवाद भाई